हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि ज्योग्राफी को NCERT से पढ़ रहे हैं, तो क्लास एट्थ की बुक का चौथा चैप्टर है उद्योग। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। लिखा है, क्या आपने कभी यह विचार किया है कि लिखने की अभ्यास पुस्तिका जो आप इस्तेमाल में लाते हैं वह विनिर्माण की लंबी प्रक्रिया के बाद आपके पास पहुंचती है। इसके जीवन की शुरुआत वृक्ष से होती है, उसे काटा जाता है और लुगदी मिल तक ले जाया जाता है। वहाँ वृक्षों की लकड़ी को संसाधित एवं काष्ठ लुगदी में परिवर्तित किया जाता है। काष्ठ लुगदी को रासायनिक द्रव्य के साथ मिलाया जाता है और अंततः मशीनों के द्वारा कागज के रूप में परिवर्तित किया जाता है। यह कागज प्रेस में जाता है, जहां रसायनों से निर्मित स्याही का इस्तेमाल पृष्ठों पर रेखाएं छापने में किया जाता है। इसके उपरांत पृष्ठों को अभ्यास पुस्तिका के रूप में बांधकर व पैक करके बिक्री के लिए बाजार में भेज दिया जाता है। अंत में यह आपके हाथों में पहुंचती है। तो कागज का निर्माण वृक्ष से होता है। यही बताया जा रहा है कि किस प्रकार से जो अभ्यास पुस्तिका है इसे तैयार किया जाता है और वह उसके बाद बच्चों तक पहुंचती है। यही क्रियाकलाप दिखाया जा रहा है। आगे लिखा है, द्वितीय क्रियाकलाप या विनिर्माण में कच्चे माल को लोगों के लिए अधिक मूल्य के उत्पादों के रूप में परिवर्तित किया जाता है। जैसा कि आपने देखा, लुगदी कागज के रूप में और कागज अभ्यास पुस्तिका के रूप में, ये विनिर्माण प्रक्रिया के दो चरणों को प्रदर्शित करता है। तो विनिर्माण में क्या किया जाता है, कच्चे माल को लोगों के लिए अधिक मूल्य उत्पादों के रूप में परिवर्तित किया जाता है। जैसा कि आपने देखा कि लुगदी कागज के रूप में और कागज अभ्यास पुस्तिका के रूप में, क्योंकि इससे उसका मूल्य बढ़ जाता है, तो यही कहलाती है विनिर्माण प्रक्रिया। आगे लिखा है, उद्योग का संबंध आर्थिक गतिविधि से है, जो कि वस्तुओं के उत्पादन, खनिजों के निष्कर्षण अथवा सेवाओं की व्यवस्था से संबंधित है। इस प्रकार लोहा और इस्पात उद्योग वस्तुओं के उत्पादन से संबंधित हैं। कोयला खनन उद्योग कोयले को धरती से निकालने से संबंधित है तथा पर्यटन सेवा देने से संबंधित उद्योग है। अब लिखा है उद्योगों का वर्गीकरण, यानी उद्योगों को कितने रूपों में बांटा जा सकता है इसके बारे में लिखा है। उद्योगों का वर्गीकरण कच्चा माल, आकार और स्वामित्व के आधार पर किया जा सकता है। तो सबसे पहले लिखा है कच्चे माल के आधार पर, तो लिखा है कच्चा माल। कच्चे माल के उपयोग के आधार पर उद्योग कृषि आधारित, खनिज आधारित, समुद्र आधारित और वन आधारित हो सकते हैं। तो कच्चे माल के उपयोग के आधार पर कृषि आधारित हो सकते हैं उद्योग, खनिज आधारित हो सकते हैं और समुद्र आधारित हो सकते हैं। इसके अलावा वन आधारित भी हो सकते हैं। सबसे पहले लिखा है उद्योग आधारित। अब पहले लिखा है कृषि आधारित उद्योग के बारे में, तो चलिए पढ़ लेते हैं। कच्चे माल के रूप में वनस्पति और जंतु आधारित उत्पादों का उपयोग करते हैं। खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग कृषि आधारित उद्योगों के उदाहरण हैं। तो आपको याद रखना है खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग, ये सब क्या है? कृषि आधारित उद्योग। अब लिखा है खनिज आधारित उद्योग के बारे में। ये प्राथमिक उद्योग हैं जो खनिज अयस्कों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। इन उद्योगों के उत्पाद अन्य उद्योगों का पोषण करते हैं। अयस्क से निर्मित लोहा खनिज आधारित उद्योग का उत्पाद है। यह कई अन्य उत्पादों के विनिर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, जैसे भारी मशीनों, भवन निर्माण सामग्री, रेल के डिब्बे बनाने में। तो खनिज आधारित उद्योग के बारे में पढ़ लिया। अब लिखा है समुद्र आधारित उद्योग। सागरों और महासागरों से प्राप्त उत्पादों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। समुद्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और मत्स्य तेल निर्माण इसके कुछ उदाहरण हैं। वन आधारित उद्योग क्या है? वनों से प्राप्त उत्पाद का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। लुगदी एवं कागज, औषध रसायन, फर्नीचर और भवन निर्माण वनों से संबंधित उद्योग हैं, क्योंकि वन से ही लकड़ी प्राप्त होती है, औषधि प्राप्त होती है, जिससे लकड़ी से कागज बनाया जाता है और भवन निर्माण से संबंधित जो भी चीज़ें होती हैं लकड़ी से बनाई जाती हैं। इसके अलावा फर्नीचर भी लकड़ी से बनाया जाता है। तो ये सब उद्योग क्या हैं? वन आधारित उद्योग हैं। अब लिखा है आकार, उद्योग के आकार के बारे में।
उद्योग के आकार का तात्पर्य निवेश की गई पूंजी की राशि, नियोजित लोगों की संख्या और उत्पादन की मात्रा से है। आकार के आधार पर उद्योगों को दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से हैं दो भाग? लघु आकार के उद्योग और बृहत आकार के उद्योग। कुटीर या घरेलू उद्योग छोटे पैमाने के उद्योग हैं, जिसमें दस्तकारों के द्वारा उत्पादों का निर्माण हाथ से होता है। टोकरी बुनाई, मिट्टी के बर्तन और अन्य हस्त निर्मित वस्तुएँ कुटीर उद्योगों के उदाहरण हैं। बड़े पैमाने के उद्योग जो बड़ी मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन करते हैं, उनकी तुलना में छोटे पैमाने के उद्योग कम व कम व कम पूंजी व प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हैं। बड़े पैमाने के उद्योग में पूंजी का निवेश अधिक और प्रयुक्त प्रौद्योगिकी उच्च स्तरीय होती है। रेशम बुनाई, खाद्य प्रक्रमण उद्योग लघु पैमाने के उद्योग हैं। ऑटोमोबाइल और भारी मशीनों का उत्पादन बड़े पैमाने के उद्योग हैं। तो आप लोग ये बात जानते ही हैं कि लघु आकार के जो उद्योग होते हैं उनमें कुटीर उद्योग आते हैं। कुटीर उद्योग में क्या आता है? टोकरी बुनना, मिट्टी के बर्तन बनाना, यानी कि हस्त निर्मित चीजें बनाना। इसके अलावा जिसमें मशीनें लगाई जाती हैं, अधिक पूंजी निवेश की जाती है, तो ऐसे उद्योग कहलाते हैं बृहत आकार के। तो इनमें क्या है, बड़े पैमाने पर पूंजी का निवेश किया जाता है और जो प्रौद्योगिकी होती है वो भी उच्च स्तर की होती है, तो ऐसे उद्योग कहलाते हैं बृहत आकार के। तो ऑटोमोबाइल और भारी मशीनों का उत्पादन ये बड़े पैमाने के उद्योग। अब लिखा है स्वामित्व, तो स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को बांटा गया है। लिखा है स्वामित्व के आधार पर उद्योगों को निजी क्षेत्र, राज्य स्वामित्व अथवा सार्वजनिक क्षेत्र, संयुक्त क्षेत्र और सहकारी क्षेत्र में वर्गीकृत किया जा सकता है। निजी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन या तो एक व्यक्ति द्वारा या व्यक्तियों के समूह द्वारा किया जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन सरकार द्वारा होता है, जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और steel authority of India limited. संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन राज्यों और व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है। मारुति उद्योग लिमिटेड संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का उदाहरण है। सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकारों, कामगारों अथवा दोनों द्वारा होता है। आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड एवं सुधा डेयरी सहकारी उपक्रम उत्तम के उदाहरण हैं। तो ये बताए गए हैं स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण के बारे में।
अब लिखा है उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। जहाँ से प्रश्न बनेगा वहाँ मैं बता दूंगी, उसको आपको याद रखना है, लेकिन समझते तो सभी चीज़ों को चलना है। लिखा है वे कारक जो उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं, कच्चे माल की उपलब्धता, भूमि, जल, श्रम, शक्ति, पूंजी, परिवहन और बाजार, यानी कि ये उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं। उद्योग उन्हीं स्थानों पर केंद्रित होते हैं जहां इनमें से कुछ या ये सभी कारक आसानी से उपलब्ध होते हैं। कभी-कभी सरकार कम दाम पर विद्युत उपलब्धता, कम परिवहन लागत तथा अन्य अवसंरचना जैसे प्रोत्साहन प्रदान करती है ताकि पिछड़े क्षेत्रों में भी ताकि पिछड़े क्षेत्रों में भी उद्योग स्थापित किया जा सके। औद्योगिकरण से प्रायः नगरों और शहरों का विकास एवं वृद्धि होती है। यहाँ आप उद्योगों की अवस्थिति संबंधी कारक देख सकते हैं, क्या क्या है। जल, बाजार, पूंजी, श्रम, कच्चा माल, विद्युत, भूमि, परिवहन, संचार। तो उद्योग वहीं स्थापित किए जाते हैं जहां इनमें से सभी उपस्थित हों, तो वहीं पर उद्योग स्थापित हो सकता है। आगे लिखा है औद्योगिक तंत्र के बारे में। लिखा है औद्योगिक तंत्र में निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल है। निवेश में कच्चे माल, श्रम और भूमि की लागत, जल की उपलब्धता, परिवहन, विद्युत और अन्य अवसंरचना शामिल है। प्रक्रम में कई तरह की क्रियाकलाप शामिल हैं जो कच्चे माल को परिष्कृत माल में परिवर्तित करते हैं। निर्गत अंतिम उत्पाद और इससे अर्जित आय है। सूती वस्त्र उद्योग के संदर्भ में कपास, मानव श्रम, कारखाना और परिवहन लागत निवेश हो सकते हैं। प्रक्रमों में ओटाई, कटाई, बुनाई, रंगाई और छपाई शामिल है। कमीज जिसे आप पहनते हैं वह उत्पादन है। तो औद्योगिक तंत्र में निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल होता है, ये आपको याद रखना है। और प्रक्रम में कई तरह के क्रियाकलाप होते हैं, यानी कि कच्चे माल को परिष्कृत परिष्कृत करना, निर्गत अंतिम उत्पाद और इससे अर्जित आय। सूती वस्त्र उद्योग के बारे में बताया गया है कि कपास, मानव श्रम, कारखाना और परिवहन लागत निवेश हो सकते हैं। और प्रक्रमों में क्या क्या शामिल है? ओटाई, कटाई, बुनाई, रंगाई और छपाई। और अंतिम उत्पाद के रूप में कमीज बनती है। कमीज के बारे में यहाँ पर बताया गया है। अब लिखा है औद्योगिक प्रदेश।
औद्योगिक प्रदेश के बारे में बताया गया है। औद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट स्थित होते हैं और वे अपनी निकटता के लाभ आपस में बांटते हैं। विश्व के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश पूर्वोत्तर अमेरिका, पश्चिमी और मध्य यूरोप, पूर्वी यूरोप और पूर्वी एशिया है। मुख्य औद्योगिक प्रदेश अधिकांशतः शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों, समुद्री पत्तनों के समीप और विशेष तौर पर कोयला क्षेत्रों के निकट स्थित होते हैं। यहाँ भारत के कुछ औद्योगिक प्रदेश बताए गए हैं। भारत में अनेक औद्योगिक प्रदेश हैं। कौन-कौन से हैं? जैसे मुंबई पुणे समूह, बेंगलोर तमिलनाडु प्रदेश, हुगली प्रदेश, अहमदाबाद बड़ौदा प्रदेश, छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश, विशाखापट्टनम गुंटूर गुंटूर औद्योगिक प्रदेश, गुड़गांव दिल्ली मेरठ औद्योगिक प्रदेश और कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। तो ये भारत के औद्योगिक प्रदेश हैं। आगे लिखा है औद्योगिक विपदा के बारे में, इससे प्रश्न पूछा जाता है तो इससे याद रखिएगा। लिखा है उद्योगों में दुर्घटना या विपदा मुख्य रूप से तकनीकी विफलता या संकट उत्पन्न करने वाले पदार्थों के बेतरतीब उपयोग के कारण घटित होती है। भोपाल में 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को लगभग रात्रि के साढ़े बारह बजे घटित अब तक की सबसे त्रासदपूर्ण औद्योगिक दुर्घटना है। यह एक प्रौद्योगिकी दुर्घटना थी जिसमें यूनियन कार्बाइड के कीटनाशी कारखाने से हाइड्रोजन साइनाइड तथा प्रतिक्रियाशील उत्पादों के साथ साथ अत्यंत विषैली मिथाइल आइसोसाइनेट एमआईसी गैस का रिसाव हुआ था। इस गैस का नाम आप लोगों को याद रखना है, कई प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, तो इसका नाम आपको याद रखना है मिथाइल आइसोसाइनेट। आगे लिखा है उन्नीस सौ नवासी में सरकारी सूचना के अनुसार पैंतीस हजार पाँच सौ अट्ठानवे व्यक्तियों की मृत्यु हो गई। हजारों लोग जो बच गए वो आज भी एक या अधिक बीमारियों जैसे अंधापन, प्रतिरक्षा तंत्र विकृति, आंत्रशोथ विकृतियों आदि से पीड़ित हैं। यहाँ एक और घटना के बारे में लिखा हुआ है, 23 दिसंबर 2005 में चीन के गाओकाओ चोंगिंग में गैस कूप विस्फोट से 243 लोगों की मृत्यु तथा 9000 लोग दुर्घटनाग्रस्त हो गए थे और इन स्थानों से चौंसठ हजार लोगों को विस्थापित किया गया था। कई लोग विस्फोट के बाद न भाग सकने के कारण मर गए। वे जो समय पर भाग गए उनकी आंखें, त्वचा और फेफड़े गैस से क्षतिग्रस्त हो गए। ये गायो कायो में गाओ कायो में बचाव अभियान की एक फ़ोटो यहाँ पर छपी हुई है, आप देख सकते हैं। आगे लिखा है जोखिम कम करने के उपाय। तो जोखिम को कैसे कम किया जा सकता है इसके बारे में लिखा है। घने बसे आवासीय क्षेत्रों को औद्योगिक क्षेत्रों से अलग बहुत दूर रखा जाना चाहिए। उद्योगों के समीप बसने वाले लोगों को दुर्घटना होने की स्थिति में विषैले या खतरनाक पदार्थों के संग्रहण और उनके संभव प्रभावों का ज्ञान होना चाहिए। आग की चेतावनी और अग्निशमन की व्यवस्था को उन्नत किया जाना चाहिए। विषैले पदार्थों के भंडारण क्षमता की सीमा होनी चाहिए। उद्योगों में प्रदूषण नियंत्रण के उपाय को उन्नत किया जाना चाहिए। तो ये दो घटनाएँ लिखी थी जिनमें काफ़ी हानि हुई थी, लोग मारे गए थे, इसके बारे में लिखा हुआ था। अब लिखा है प्रमुख उद्योगों का वितरण, यानी उद्योगों का वितरण किस प्रकार से किया जाता है इसके बारे में लिखा है। विश्व के प्रमुख उद्योग लोहा इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग हैं। लोहा इस्पात उद्योग और वस्त्र उद्योग काफी पुराने हैं, जबकि सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग एक नया उभरता उद्योग है। तो प्रश्न पूछा जा चुका है कि सनराइज उद्योग कौन सा है, तो सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग को सनराइज उद्योग कहते हैं। सनराइज उद्योग क्या है? उभरते हुए उद्योग सनराइज उद्योग के नाम से भी जाने जाते हैं। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य लाभ सत्कार तथा ज्ञान से संबंधित उद्योग शामिल हैं। तो आपको याद रखना है, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। आगे लिखा है वे देश जिसमें लोहा इस्पात उद्योग अवस्थित हैं, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, जापान और रूस हैं। वस्त्र उद्योग भारत, हांगकांग, दक्षिण कोरिया, जापान और ताइवान में संकेंद्रित हैं। सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के मुख्य केंद्र मध्यवर्ती कैलिफोर्निया के सिलिकॉन घाटी में और भारत के बेंगलुरु प्रदेश में हैं। तो आपको ये बातें याद रखनी है। सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के मुख्य केंद्र कौन-कौन से हैं? मध्यवर्ती कैलिफोर्निया के सिलिकॉन घाटी और भारत में बेंगलुरु प्रदेश। तो भारत का बेंगलुरु प्रदेश आपको याद रखना है। आगे लिखा है लोहा इस्पात उद्योग के बारे में, तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है अन्य उद्योगों की तरह लोहा इस्पात उद्योग में भी बहुत से निवेश, प्रक्रम और निर्गत शामिल हैं। यह एक पोषक उद्योग है जिसके उत्पाद अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। उद्योग के लिए निवेश में श्रम, पूंजी, स्थान और अन्य अवसंरचना के साथ साथ लौह अयस्क, कोयला और चूना पत्थर कच्चे माल के रूप में सम्मिलित हैं। लौह अयस्क से इस्पात निर्माण की प्रक्रिया में कई चरण शामिल हैं। कच्चे माल को झोंका भट्टी में रखा जाता है, जहाँ यह प्रगलित होता है। अब प्रगलन क्या है तो इसके बारे में भी जानना आवश्यक है और शब्दावली में लिखा भी है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें धातुओं को उसके अयस्कों द्वारा गलनांक बिंदु से अधिक तपाकर निष्कर्षित किया जाता है तो यह कहलाता है प्रगलन। तो इसी प्रकार कच्चे माल को क्या किया जाता है? झोंका भट्टी में रखा जाता है, जहाँ पर यह क्या होता है? प्रगलित होता है। फिर क्या होता है? इसके बाद यह परिशोधित होता है, प्राप्त उत्पाद इस्पात होता है, जो अन्य उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। आगे लिखा है, इस्पात कड़ा होता है और इसे आसानी से काटा और आकार दिया जा सकता है अथवा इससे तार बनाए जा सकते हैं। एल्युमिनियम, निकल, तांबा जैसी अन्य धातुओं को थोड़ी थोड़ी मात्रा में इस्पात में मिलाकर इसकी मिश्र धातुएँ बनाई जा सकती हैं। मिश्र धातु इस्पात को असामान्य कठोरता, दृढ़ता और जंग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करती है। यहाँ आप इस्पात उत्पादन एक चित्र के माध्यम से देख सकते हैं। इसके लिए क्या चाहिए? आठ टन कोयला, चार टन अयस्क और एक टन चूना पत्थर मिलकर बनाते हैं एक टन इस्पात। आगे लिखा है, इस्पात इस्पात प्राय आधुनिक उद्योगों का मेरुदंड कहलाता है। लगभग सारी वस्तुएँ जिनका हम उपभोग करते हैं वे या तो लोहा या इस्पात से बने हैं अथवा इन धातुओं से निर्मित औजारों और मशीनों से बने हैं। पोत, रेलगाड़ी, ट्रक और ऑटो अधिकांशतः इस्पात से बने हैं। यहाँ तक कि सेफ्टी पिन और सुइयां जिनका उपयोग आप करते हैं वे भी इस्पात से बनती हैं। तो दैनिक जीवन में हम लोग जिन वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं वो अधिकतर किससे बनी हुई है? इस्पात से बनी हुई है। तेल कूप इस्पात से बनी मशीनों से वेधित किए जाते हैं। इस्पात की पाइपलाइन से तेल परिवाहित किया जाता है। खनिजों का खनन इस्पात के उपकरणों से होता है। कृषि के यंत्र प्रायः इस्पात के बने होते हैं। विशाल भवनों का ढांचा इस्पात का बनाया जाता है। 1800 ईसा पूर्व के ईसा पूर्व इस्पात उद्योग वहाँ स्थित थे जहाँ कच्चा माल, विद्युत आपूर्ति और बहता जल आसानी से उपलब्ध थे। बाद में उद्योगों के लिए स्थिति कोयला क्षेत्र के समीप नहरों व रेलवे के निकट थी। 1950 के बाद लोहा और इस्पात उद्योग समुद्र पत्तन के निकट सपाट भूमि के विशाल क्षेत्रों में केंद्रित होने शुरू हुए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इस्पात निर्माण का कार्य इस समय तक बहुत विशाल हो गया और लौह अयस्क विदेशों से आयात करना पड़ता था। भारत में लोहा इस्पात उद्योग कच्चा माल, सस्ते श्रमिक और परिवहन बाजार का लाभ लेते हुए विकसित हुए। सभी महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादक केंद्र जैसे भिलाई, दुर्गापुर, बर्नपुर, जमशेदपुर, राउरकेला, बोकारो एक ही प्रदेश में स्थित हैं, जो चार राज्यों में फैले हैं। वे चार राज्य हैं पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। भद्रावती और विजयनगर कर्नाटक में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, सलेम तमिलनाडु में व अन्य महत्वपूर्ण इस्पात केंद्र हैं। सलेम तमिलनाडु में अन्य महत्वपूर्ण इस्पात केंद्र हैं जो स्थानीय संसाधनों का उपयोग कर रहे हैं। यहाँ पर प्रमुख लोहा इस्पात उत्पादन के क्षेत्र दिखाए गए हैं, जो काले बिंदु आप लोग देख रहे हैं, ये क्या है? ये प्रमुख लोहा इस्पात उत्पादन के क्षेत्र हैं। यहाँ पर इस चित्र में झोंका भट्टी में लौह अयस्क से इस्पात तक की क्रिया दिखाई गई है। ये है धातुमल, इस तरफ ये निकल रहा है, ये प्रगलित लोहा है, ये गर्म वायु जा रही है, झोंका भट्टी है ये, और ये क्या है, लौह अयस्क, चूना पत्थर और कोक। तो ये इसमें डाला जा रहा है, ये सब प्रक्रिया इसमें दिखाई जा रही है। अब जो महत्वपूर्ण इस्पात उत्पादक केंद्र हैं उनके बारे में लिखा हुआ है, तो सबसे पहले लिखा है जमशेदपुर के बारे में। लिखा है 1947 से पूर्व भारत में केवल एक इस्पात का कारखाना था, Tata iron and steel company limited, जिसे टिस्को कहते हैं, यह निजी स्वामित्व में था। स्वतंत्रता के पश्चात सरकार ने यह कार्य अपने हाथ में लिया और बहुत से लोहा संयंत्र, इस्पात संयंत्र स्थापित किए। झारखंड में स्वर्ण रेखा और खरकई नदियों के संगम के समीप साकची में सन 1907 में टिस्को की शुरुआत की गई थी। टिस्को यानी Tata iron and steel company limited. बाद में साकची का नाम बदलकर जमशेदपुर रखा गया। भौगोलिक रूप से जमशेदपुर देश में लोहा इस्पात केंद्र के रूप में सर्वाधिक सुविधाजनक स्थान पर स्थित है। यहाँ पर इस नक्शे में जमशेदपुर लोहा इस्पात उद्योग की अवस्थिति दिखाई गई है। ये खरकाई नदी है जो नीले रंग से दिख रही है। ये स्वर्ण रेखा नदी, यहाँ ये खरकाई नदी है। टाटा इस्पात कार्य है ये। ये टाटा नगर रेलवे स्टेशन की लाइन बिछी हुई है। तो ये यहाँ पर अवस्थिति दर्शाई गई है। ये जो ये दिखाई गई हैं, ये ये मुख्य सड़कें हैं और रेलवे लाइन ये है।
यहाँ टाटा मुख्य अस्पताल, सामान्य डाकघर है ये जमशेदपुर हवाई पत्तन, ये साकची है, जिसका नाम बदलकर बाद में जमशेदपुर कर दिया गया। आगे लिखा है, साकची को कई कारणों से इस्पात संयंत्र स्थापित करने के लिए चुना गया। यह स्थान बंगाल नागपुर रेल मार्ग पर काली माटी स्टेशन से मात्र 32 किलोमीटर की दूरी पर था। यह स्थान लौह अयस्क, कोयला और मैग्नीज निक्षेपों के साथ साथ कोलकाता के निकट भी था, जहां विशाल बाजार उपलब्ध था। टिस्को को झरिया कोयला क्षेत्रों से कोयला और ओडिशा तथा छत्तीसगढ़ से लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैग्नीज प्राप्त होता है। खरकई और स्वर्ण रेखा नदियों से पर्याप्त जल की आपूर्ति होती है। सरकारी प्रोत्साहनों से इसे पर्याप्त पूंजी उपलब्ध हुई। जमशेदपुर में टिस्को की स्थापना के बाद कई अन्य औद्योगिक संयंत्र स्थापित किए गए। इसमें रसायन, इंजनों के पुर्जे, कृषि उपकरण, मशीनें, टिन की चादरें, केबल और तार का उत्पादन किया जाता है। भारत में लोहा इस्पात उद्योग के विकास से त्वरित औद्योगिक विकास आरंभ हुआ। भारतीय उद्योग के लगभग सभी क्षेत्र अधिकांशतः अपने आधारभूत अवसंरचना के लिए लोहा इस्पात उद्योग पर निर्भर हैं। भारतीय लोहा इस्पात उद्योग में बृहत समाकलित इस्पात संयंत्रों के साथ साथ लघु इस्पात भी सम्मिलित हैं। इसमें द्वितीयक उत्पादक, रोलिंग मिल और सहायक उद्योग भी शामिल हैं। तो ये भारत का जमशेदपुर जहां पर टिस्को स्थापित है उसके बारे में लिखा था। अब लिखा है पिट्सबर्ग के बारे में, और ये कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका का एक महत्वपूर्ण इस्पात नगर है ये। तो चलिए इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। लिखा है यह संयुक्त राज्य अमेरिका का एक महत्वपूर्ण इस्पात नगर है। पिट्सबर्ग के इस्पात उद्योग को स्थानीय सुविधाएं उपलब्ध हैं। कच्चा माल जैसे कोयला पिट्सबर्ग में ही उपलब्ध है, जबकि लौह अयस्क मिनेसोटा की लोहे की खानों से प्राप्त होता है, जो पिट्सबर्ग से लगभग 1500 किलोमीटर दूर है। इन खानों और पिट्सबर्ग के बीच नौ परिवहन का सर्वोत्तम मार्ग ग्रेट लेक्स जल मार्ग आता है। यह अयस्क के नौ परिवहन हेतु सस्ता मार्ग है। तो मार्ग का नाम याद रखना है ग्रेट लेक्स जल मार्ग। आगे लिखा है ग्रेट लेक्स से पिट्सबर्ग क्षेत्र तक लौह अयस्क रेलगाड़ियों से लाया जाता है। ओहियो मोनोग हेला और एलघनी नदियों से पर्याप्त जल प्राप्त होता है। आज पिट्सबर्ग में बहुत बड़ी इस्पात मिल है। ये मिल पिट्सबर्ग के ऊपर मोनोहेगल, मोनोगहेला और एलघनी नदी की घाटियों में तथा पिट्सबर्ग के नीचे ओहियो नदी के सहारे स्थित है। परिष्कृत इस्पात स्थल और जल दोनों मार्गों द्वारा बाजार में भेजा जाता है। पिट्सबर्ग क्षेत्र में इस्पात मिलों के अतिरिक्त कई अन्य कारखाने हैं। ये रेल रेल पटरी उपकरण और भारी मशीनों के उत्पादन में इस्पात का प्रयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। यहाँ एक महत्वपूर्ण तथ्य है, ग्रेट लेक्स के नाम सुपीरियर हॉयरू। यहाँ एक महत्वपूर्ण तथ्य लिखा हुआ है, लिखा है ग्रेट लेक्स के नाम सुपीरियर, ह्यूरन, ओंटारियो, मिशिगन और ईरी हैं। इन पांच झीलों में से सुपीरियर झील सबसे बड़ी है जो अन्य की तुलना में उच्च ऊर्ध्व प्रवाह पर स्थित है। तो आज का ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। इसके बाद एक लेसन और बचा है क्लास एट्थ में और फिर ज्योग्राफी कंप्लीट हो जाएगी। तो एक लेसन और है, एक क्लास और ज्योग्राफी की आएगी, उसके बाद ज्योग्राफी कंप्लीट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।